एक हफ्टे बाद 14 सितंबर से बड़ा परिवर्तन अब की बार कन्या में सूरी का प्रवेश उच्चिपद, मान सम्मान या फिर लोग प्रियता सूरी गोचर से किन को होगी लाब हानी किनके धनपती बनने की गारंटी है देखे सिर्फ धर्म ज्यान पर अब की बार हम आप लोगोगे लिए लेकर आएं ग्रहों की राजा यानि की सूर्य का माहा राशी परिवर्तन आपकी बार देखे सूर्य कन्या राशी में आ रहे हैं और सबसे दल्चस बात यह है सूर्य है जिसे जोतिश मिजेसर की महिंग जी बताते हैं कि पिता आत्मा का कारक माना गया है सरकारी नौकरी और सबसे बड़ी बात है कि जाजनीती और लोग पुरियता सूर्य के चमकने से ही भागय का उदय होता है तो इन तमाम चीजों को देखते हुए सूर्य के राशी परिवर्तन आप लोगों को कितना फायदा देकर जाएगा आपकी तरक्की में पारण राश्या इस पर हम लेंगे तो आईए सबसे पहले सूर्य की कित्ती बड़ी भूमी का हम आम जंद मारस के जीवन में हमेशा से देखने को मिली है पहले यह थोड़ा सा जान लेते बताए कष्या बिल्कुल कवितरिए के सूरी एमारे पिता का अत्मा का वेक कहता है कि सूरी अगर मैं मजभूत है कि व्यक्तवी कि आजी से ज्या संवस्या दू सामावत हो सूर्य घhr devices इसान पोर तो सोुर्य अगर में सुरी अगर करें वचरीबंانे सिंह में अभी तक चलैते और इनको तरफंड इम पाल एक विचू आ है कि यह बहुत बली उलाते कि अगर तुला राशी में इनको नीच माना आ जएक है कि सबसे जार आ श्युफल तोला राशी जड़ी में परेशानियां बहुत ज़्यादा रहती है उनको दीगतों का सामना में अच्छे निटेए और जोंके में अच्छे सब्सक्राइब होता है समाज में मान पर्तिष्ठा हासिल करता है और सूरिय बुद्र या सूरिय गुरु के यूति होते तो व्यक्ति राजनीति में अभीनेता नेता बहुती उच्छ तरफ पर अपना नाम कमाते हैं सरकारी नोकरी में बड़ी सफलता भी सूर्य दिलाता है आजकर लोगों की चाह मलते हैं मैं नोकरी में आठेकर अर्फ लक्ति में जाएंगे मेश राष्य को क्या लाप और क्या हनुत है तो लेकिन व्यापार में अचानक से धनलाब भी मिलेगा कामकारवार अच्छा चलेगा जोरान ये फ्लस-पॉइंट है और मान-पर्तिष्था भी बढ़ेगी लेकिन खर्च अधिक रहेंगा भोग विलास्ता से थोड़ा सा बच के चलना होगा मेश राशी वालों के लिए औ और फिजूल खर्ची से बचें तो ओवरोल ये गोचर आपके लिए काफी अच्छा रहेगा वरिश्यव राशी वरिश्यव राशी वालों संतान की सेहत का ध्यान रखें पेट संबंदी रोक से प्रेशान रह सकते हैं आलकि व्यापार में कारोबार में धलनाव अच्छा म गलती आपसे अलापरवाई हो सकती है तो शीज का भी आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी है धन का निवेश करने से बचना चाहिए और इसी कड़ी में कर्क के लिए कर्क राशी वालों के लिए गोचर बहुत उत्तम रहेगा जिनको अचानक से धनला मिलेगा मानपतिष् सिंग राशी वालों वाणी पर संयम रखना आपके लिए बहुत जरूरी है उनका निवेश ना करें सेहत का ध्यान रखें तो यह तो आपके लिए माइनस पॉइंट है अब प्लस मॉइंट के हैं कि जो कारोबारी है उनको जरूर लाब मिलेगा पहले लाब बहुत जारा ब जाए कि आपको पुपनी सेहत का ध्यान चाहिए को अधिक्ता से बचना चाहिए अन्याथा तो आप घर पे हो या ऑफिस में हो अपने आपको परिशानी में पाएंगे इस वरान डिप्रेशन माइग्रेन की समस्या भड़ सकती है जिनको दिक्कत है वह समस्या बढ़ सकती थोड़ा सेहत का ध्यान रखें और सूरी के बीज मंत्र ओम अलित्या इनमा इसका आजाप करें सूरी देव को जल जरूर चड़ाएं तुला राशी तुला राशी वालो यह गोचर आपके लिए बिल्कुल शुम नहीं है बारवे भाव में सूरी की तुप यूथी यह ग्र प्रेशिक राशी इनके लिए गोचर बहुत अच्छा रहेगा काम कारोबार में मान पर्तिष्टा बढ़ेगी धनलाव होगा व्यापार में एकदम से लाब मिलेगा संताइक की तरफ से शोग समाचार की प्राप्ति होगी जो लोग लोग से संबंदित वैपसाइक करते हैं चलाते हैं या सॉफ्वेर इंजीनियर है या मशिन दिवर करते हैं उनको बढ़ा जबर्दस लाब मिलेगा धनो राशी धनो राशी वालों के लिए गोचर कवितरी काफी अच्छा रहेगा दश्वाव में सूरी होने से आपको सरकारी पक्ष्च लाब मिलेगा और आने वा कुम्ब राशी मकर के बारे में मकर राशी वालों भाकी वृद्धी के अच्छे संकेत इस समय मिलेंगे मित्रों का पूल सहयोग मिलेगा लेकिन आपको अपने आपको विवादों से दूर रखना चाहिए यह मेरी सलाह है अला कि व्यपार में आपको अच्छा धनला मिलेग और घर् में रुचै वह दूर और तस में पूल मिलाकर आपके लिए सवह दिकतर अच्छा यह का उसकता है और कुंब राशी के लिए महिन जी अच्छा हमें अच्छा नहीं है जो बिस्टौ का दियांन ज1 और यस समय धन का निवेश करने से बचना चाहिए फिली हो barrel हो अ मेन राशी वालों सव्टम वहाव में सूर्य होने की वज़े से वैवाई सुक में कुछ कम है सकती है इसमें विदेश यातरा विदेश ब्रह्मन का योग बनता वा नजर आ रहा है काम कारोबार में थोड़ा ही समय मिला जुला रहेगा परत्याशित आपको धनलाव कहीं अचानक से मिल सकता है कि अपने जीवन में सूर्य को मजबूत ही दे सकता है सूर्य को मजबूत करने के लिए क्या करें आप अपने पिता जी का आश्रवाद लें और आपके पिता जी कुछ लोग ऐसे भी है उनके पिता इस दुनिया में नहीं है तो वह अपने पिता समान रहती गई है मंदिर के पुजारी का इनके आयू पच्छास वर्षे उपर उ आपके लिए बहुत अच्छा अगर आपके कुल्डी में सूरी है तुला राशी में है या आम कहें कि आपका कुम राशी में तो बड़े बजर्गों के सलात से चलना आपको निशित रूप से आपके लिए लाबकारी साबित होता है सूर्य को जल चढ़ाए थोड़ा हल्द हुआ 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 है